हाय एवरीवन, क्या हाल चाल आप सभी लोगों के? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग सही होंगे। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं delhi police constable 2023 की तीन बड़ी अपडेट्स के बारे में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका जो एग्जाम है वो delhi police कंडक्ट करवाएगी या एसएससी कंडक्ट करवाएगी। एक बहुत बड़ा डाउट यहाँ पर बना हुआ है, इसका जवाब आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएगा। साथ में ही हम बात करेंगे आपके जो फॉर्म्स आउट होने हैं वो 2 मार्च को ही आउट होंगे या उसके अंदर भी कुछ डिले आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ ही मैं आपको बताने वाला हूं कि पहले आपका फिजिकल होगा या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो यहां पर कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके साथ ही हम बात करेंगे delhi police भर्ती बोर्ड के बारे में कि delhi police भर्ती बोर्ड का क्या कुछ यहां पर चल रहा है। इन सारी चीजों के के बारे में हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहां पर बात करेंगे आपका जो एग्जाम है वो delhi police कंडक्ट करवाएगी या एसएससी कंडक्ट करवाएगी। बहुत दिनों से खबरें सुनने को मिल रही हैं कि कभी सुनने को मिलता है delhi police एग्जाम लेगी, कभी सुनने को मिलता है एसएससी आपका एग्जाम लेगी, लेकिन सच्चाई क्या है? तो सच्चाई ये है कि delhi police जो है वो वापस से कोशिश कर रही है कि एसएससी ही आपके एग्जाम को कंडक्ट करवाए, क्योंकि delhi police के पास इतना बड़ा भर्ती बोर्ड नहीं है कि वो इतने सारे बच्चों का जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवा सके। हालांकि delhi police के पास एक्सपीरियंस है फिजिकल करवाने का, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने का, लेकिन एग्जाम कंडक्ट करवाने का जो एक्सपीरियंस है वो delhi police के पास नहीं है। सो इन्हीं कारणों की वजह से delhi police की कोशिश है कि दोबारा से जो एग्जाम लेने की प्रक्रिया है वो सारा प्रोसेस कंप्लीट करे एसएससी, और इसीलिए दोनों के बीच में जो मीटिंग्स चल रही हैं और जो एमएचए है वो यहाँ पर कोशिश कर रहा है कि दोनों के बीच में कोई एक ब्रिज बन सके और वापस से delhi police का जो एग्जाम है वो यहाँ पर एसएससी कंडक्ट करवाए, क्योंकि एक्सपीरियंस के मामले में एसएससी इसमें एक्सपीरियंस है, उसे एक्सपीरियंस ये है कि कैसे बच्चों का एग्जाम कंडक्ट करवाना है, कैसे आपका पेपर सेट करना है, कैसे क्या कुछ करना है, वो सब एसएससी जानती है। और delhi police इस मामले में कहीं ना कहीं नई है। सो यहां पर दिक्कत का सामना delhi police को करना पड़ रहा है और इसी वजह से कोशिश चल रही है कि आपका जो एग्जाम है वो एसएससी ही कंडक्ट करवाए। सो यहां पर पूरी पूरी उम्मीद है आपकी 99% कि आपका जो एग्जाम है वो एसएससी ही ले। अगर दोनों के बीच में एक कोई समझौता हो जाता है, एक दोनों के बीच में अगर बात बन जाती है, सो यहां पर आपका जो एग्जाम है वो आपका एसएससी ही कंडक्ट करवाएगी। दूसरा यहाँ पर क्या है कि मिशन मोड के तहत आपकी जो ज्वाइनिंग है 2023 की वो भी, अ, डिसाइड की गई है कि 2023 के एंड में ही दे दी जाए, इससे लेट नहीं किया जाए। और अगर delhi police अपनी प्रक्रिया स्टार्ट करेगी तो इसमें कहीं ना कहीं टाइम जरूर लगेगा, और एसएससी अगर करती है तो फटाफट आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाता है और उसके बाद फर्दर प्रोसेस भी आपका फिजिकल वगैरह का भी स्टार्ट करवा के इसी साल कोशिश की जाएगी कि आपकी ज्वाइनिंग लेटर आपको दे दी जाए। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए एमएचए की कोशिश है कि वो कहीं ना कहीं एसएससी की तरफ झुकी हुई है कि आपका जो एग्जाम है वो एसएससी ही कंडक्ट करवाए। सो पूरी पूरी उम्मीद है कि एसएससी ही आपका एग्जाम जो है वो यहाँ पर लेने वाली है। delhi police ने अपने हाथ यहाँ पर उठा दिए हैं।
इसके बाद अगर बात करें कि क्या फॉर्म जो है या ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो 2 मार्च से स्टार्ट होंगे या उसमें भी डिले देखने को मिलेगा, तो ये यहाँ पर डिसाइड होगा कि आपकी दिल्ली पुलिस और एसएससी के बीच में क्या बात बनती है। अगर बात बनती है कि एसएससी वापस से अपना पुराने रोल में आके आपका एग्जाम करवाएगी तो डेफिनेटली 2 मार्च को आपके फॉर्म्स पुराने कैलेंडर के अकॉर्डिंग आउट कर दिए जाएंगे। बट अगर बात कहीं ना कहीं नहीं बनती है तो उस केस में आपके फॉर्म्स के 2 तारीख को जो है कि आउट किए जाएं, ये मुश्किल लगेगा। फिर हो सकता है कि आपके मार्च एंड या फिर अप्रैल के अंदर आपके फॉर्म्स जो हैं वो आपको देखने को मिले। लेकिन सारी चीज़ें डिपेंड करेंगी कि आपका रुख कैसा है एसएससी का दिल्ली पुलिस की तरफ, क्या वो दिल्ली पुलिस की भर्ती करवाएगी या नहीं करवाएगी। अगर करवाती है तो आपको बेनिफिट मिलेगा, 2 मार्च को आपके फॉर्म्स आउट हो जाएंगे, टाइमली आपका एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवा दिया जाएगा। लेकिन अगर नहीं होता है तो आपकी भर्ती प्रक्रिया जो है वो 5 से 6 महीने आपकी और ज़्यादा लेट जो है वो हो सकती है और ज्वाइनिंग प्रोसेस में भी इसका असर पड़ेगा, वहाँ भी वो प्रोसेस जो है वो आगे आपका बढ़ जाएगा। सो अब देखते हैं होता क्या है। बट अगर एसएससी की तरफ झुकाव है और प्रोसेस चल रहा है कि एसएससी को ही हमें पकड़ना है, वही हमें करवाए, तो आपके 2 मार्च को फॉर्म या फिर फरवरी के आखिरी महीने में, आखिरी सप्ताह में आपको जो फॉर्म है वो देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद अगर बात करें पहले फिजिकल होगा या रिटन टेस्ट आपका करवाया जाएगा, तो ये भी यहाँ पर डिपेंड करेगा दिल्ली पुलिस और एसएससी के बीच में क्या कुछ बातचीत होती है। अगर एसएससी की बातचीत बन जाती है और एसएससी का रुख वहां पर बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि मैं आपका एग्जाम क्लियर करवा दूंगा या कंडक्ट करवाऊंगी, तो यहां पर आपका पहले रिटन एग्जाम ही कंडक्ट होगा, जैसे कि एसएससी बाय डिफॉल्ट हमेशा करवाती है, आपका एग्जाम होगा, उसका रिजल्ट होगा और उसके बाद आपका फिजिकल करवाया जाएगा। बट अगर कहीं ना कहीं आपका फिजिकल पहले करवाया जाता है, अगर बात नहीं बनती है दिल्ली पुलिस और एसएससी की, तो पहले फिजिकल करवाया जाएगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस को महारत हासिल है फिजिकल करवाने में। सो उसको टाइम मिल जाएगा, जितने फिजिकल चलेंगे इतने वो अपनी कोई भी एजेंसी या एग्जाम को कंडक्ट करवाने के लिए कोई तरीका यहाँ पर निकाल सकती है। बट इसका भी एक ड्रॉबैक यहाँ पर है कि अगर आपका फिजिकल पहले हो जाएगा तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं फिजिकल को बहुत कम लोग पास करते हैं। सो कंपटीशन अगर उनके बीच में रहेगा सो वहां पर आपकी कट ऑफ है वो बड़ी हाई जाने की उम्मीद है। सो ऐसे में आपकी कट ऑफ का रेशियो बहुत बढ़ जाएगा। सो ऐसे में देखते हैं क्या होता है क्या नहीं, बट उम्मीद यही है कि एसएससी आपका एग्जाम लेगी, 99% श्योर है। सो आपका रिटर्न एग्जाम ही पहले होना है, लेकिन फिर भी आपको अपने फिजिकल की तैयारी जरूर रखनी है। नहीं पता कि किस करवट आपका ऊंट बैठ जाए, एक पुरानी कहावत है, ठीक है। सो दोनों ही तरफ से आपको अपने आप को तैयार करना है। इसके अलावा अगर हम लास्ट में बात करें दिल्ली पुलिस भर्ती बोर्ड के बारे में, तो आप सभी लोगों ने पहले सुना होगा कि दिल्ली पुलिस जोर शोर से अपना भर्ती बोर्ड बना रही है, उसकी तैयारी कर रही है। लेकिन कुछ समय बाद दिल्ली पुलिस भर्ती बोर्ड की जो खबरें हैं वो भी गुमनाम हो गई और भर्ती बोर्ड भी गुमनाम हो गया। तो कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस को समझ में आ गया कि इतने बड़े लेवल के ऊपर एग्जाम को कंडक्ट करवाना तुम्हारे नहीं हो पाएगा, तुम कंडक्ट नहीं करवा पाओगे। That's why उन्होंने स्विच करने की सोची वापस से एसएससी की। उन्होंने बीच में एमएचए ने दोनों पक्षों के बीच में यही डिसाइड किया कि भाई तुम नहीं करवा पाओगे तो एसएससी को इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, वो पीछे से करवाती आ रही है तो उसी को ये मौका दिया जाना चाहिए। अब देखते हैं क्या होता है, क्या नहीं होता बट delhi police भर्ती बोर्ड है, वो बिल्कुल खत्म सा ही हो चुका है। उसने बिल्कुल हाथ उठा लिया कि भाई मेरे से इतना बड़ा एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा, ठीक है। सो यही कुछ बड़ी अपडेट्स थी जो आपको जाननी ज़रूरी थी और इन्हीं के साथ ही आज की वीडियो को खत्म करते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।